क्या घमंडी है सनी देओल? क्या गदर का तारा सिंह घमंड में भरा हुआ है? जानिएगा इस वीडियो में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो gadar 2 की सक्सेस के बाद सनी देओल के सितारे बुलंदियों पर हैं। सनी बॉलीवुड के उन स्टार्स में से हैं जो कम लेकिन दमदार बात करना पसंद करते हैं, इसलिए वो बॉलीवुड पार्टी से भी दूर रहते हैं। वहीं अब सनी ने अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर फैंस के साथ कई सारी बातें शेयर की हैं। उन्होंने ये भी बताया कि इंडस्ट्री में उन्हें घमंडी का टैग क्यों मिला है। बता दें कि सनी ने एक बातचीत में कहा है कि मैं मॉर्निंग पर्सन हूँ, मुझे लोगों से मिलना जुलना अच्छा लगता है। मैं जब भी बाहर निकलता हूँ अपने फैंस और दोस्तों से मिलता हूँ, ये बहुत ही अच्छा लगता है। मैं वो इंसान नहीं हूँ जो पार्टीज में जाए। ऐसा नहीं है कि मैंने अभी पार्टी वगैरह में जाना बंद किया है, मैं हमेशा से ही ऐसा हूँ। मुझे पार्टी में जाना पसंद नहीं है, इसलिए लोग मुझे घमंडी समझते हैं। पहले बहुत सारे लोग मेरे इस नेचर के लिए नापसंद करते थे, उन्हें लगता है कि मुझ में एटीट्यूड है, मैं ड्रिंक भी नहीं करता हूँ, पर धीरे धीरे लोगों ने मुझे जानना शुरू किया तो वो समझ गए कि मैं ऐसा ही हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे पार्टी में बुलाना ही बंद कर दिया क्योंकि वो जानते हैं कि मैं नहीं जाऊंगा। तो ये सभी बातें सनी देओल ने एक बातचीत में अपने बारे में साझा की हैं। इसके अलावा सनी देओल ये भी बताते हैं कि उन्हें ना सिर्फ बॉलीवुड पार्टीज बल्कि फिल्म रिलीज के दौरान होने वाले प्रमोशनल इवेंट्स भी नहीं पसंद है। इतना कहकर उन्होंने ये भी बता दिया कि लोग भले ही उन्हें घमंडी समझें, लेकिन असल में वो अपने काम से काम रखना जानते हैं। इसके अलावा सनी ने रणबीर कपूर और Bobby Deol की फिल्म एनिमल पर भी बात की। वो कहते हैं कि फिल्म के क्लाइमैक्स के दौरान वो सीट से उठ गए थे क्योंकि फिल्म में वो अपने भाई को मरता हुआ नहीं देख सके। वर्क फ्रंट की बात करें तो चर्चा है कि gadar 2 की सक्सेस के बाद वो रामायण में हनुमान का रोल अदा कर सकते हैं। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है ये सिर्फ सनी देओल ही बता सकते हैं। उम्मीद है कि सनी को लोगों के मन में जो डाउट था आज वो क्लियर हो गए होंगे। आपको क्या लगता है सनी देओल के नेचर के बारे में या जो उन्होंने अभी क्लैरिफिकेशन दिया है इस बारे में, उस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही आपको लगता है कि सनी देओल घमंडी है या नहीं है वो भी जरूर बताइएगा।